नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज 18 बिहार ज्वार्खंड और आज बेहद ही खास महमान के साथ हम उपस्थित हुए हैं तो सबसे पहले आपका परिशे उनसे कराना चाहेंगा हमारे साथ बिहार के सबसे मशूर बिहार मत कहिए भाई पूरे भारत के मशूर आप वपाताराम शुरू करते हैं और सवाल कहां से साथ हैं क्योंकि जब पत्रकार सामने बैठ्टा है और सामने कहा जाता है यूट्यूबर की जो संगया है अब पत्रकार ही जहां पर बड़े-वाले 괜찮 नहीं पहुंस दे वहां इनके छोटे मोभाइल पहुंच जाते हैं मन जलत नहीं हूँ तो मेरा धड़कन क्यों बढ़ेगा और जिन्दा हूँ तो धड़कन धड़केगा जरूर तो ऐसा कुछ नहीं है और सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपके मुख से एक सब्द निकला कि यूट्यूबर और उसके बाद निकला आपके म मान दिया है जिनका कैमरा उस जगह पे पहुँच पाता है जहां पे बड़े कैमरा नहीं पहुच पाता है तो इसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया क्योंकि हम लोग एक टीम की तरह काम करते हैं और हम लोग साथ मिलकर समाज की उन चीज़ आप चैनलों पर दिखाई देते हैं सवाल यह आता है कि नौ महीने तक आपने एक सजा काटी है आप बिहार ही नहीं बिहार दूसरे प्रदेश की जेल में बंद रहे जहां ना आपकी भाशा बोली जाती थी जहां ना हिंदी थी ना आपकी भुचपूरी थी तो मिसरा उस प्रदेश के किसी और भी कोने में जा सकते हैं जहां पर इंग्लिस भी बोला जाता है लेकिन तामिल नाडू में थोड़ा सा इंग्लिस भी बहुत कम बोला जाता है चुकि वो अपने भारत का एक राज्य है तो मैं उस राज्य का और उस राज्य के लोगों का अपमान तो क मेरे साथ साजिस हुआ, नौ महीना के बाद मैं जेल से निकला और दिपावली के समय में कोट ने मेरे उपर से NSA हटा दिया, अगर मेरे उपर NSA नहीं लगा होता, तो सायद जितना भी FIR मेरे उपर हुआ था, दस FIR हुआ था, चार बिहार में और छे तामिल नाडू में, मैं द दो धाराएं थी, उस धाराएं, उन सभी धाराओं में जो है, एक महीना से ज़्यादा कश्टडी नहीं लगता है, किसी भी वकिल से आप लोग पूछ सकते हैं, जब कोट ने क्वेस्ट कर दिया, क्वेस्ट मतलब खारीज, खारीज मतलब खतम कर दिया, कि नहीं मनीज का सि सरकार हमारे उपर जुर्माना लगाता है, बिहार की सरकार ने मेरे जिन्दिगी के उपर जो जुर्माना लगाया, उस जुर्माना का मुआपजा कौन देगा, मेरी मा जो है, रोती रही, चलिए आपने मेरे साथ जो किया किया, आप यहाँ पे बैठे हैं, मैं यहाँ पे ब इतने बच्चे काम करते हैं, उन सभी का रिपोर्ट तामिलाडू पूलिस भी निकाली और बिहार पूलिस भी निकाली और सब के उपर F.I.R किया गया, उन लोगों ने कौन सा गुना किया था, क्या वहाँ पे सविधान का पालन नहीं किया जाता है, क्या वहाँ पे पत्रकार यूट्यूबर से डर गया, उसके उपर F.I.R किया, उसके दोस्तों के उपर F.I.R किया, उसके रिष्तेदारों को नहीं छोड़ा, उसके चैनल में काम करने वाले लोगों को नहीं छोड़ा, मनीस कस्या अगर गलत किया है, मुझे सजा दिया जाए, मुझे सलाखों के कंस के साथ और रामण के साथ और दूरियो धन के साथ जरीक है आप घुमा-फिरा के है चञणक कोन हैं कि कौन हिसा मैं जहना मैं चंद्रगुप्त हुआ मैं उस भूमी से हूं इसलिए मैं ये बात कह रहा हूँ, क्योंकि भारत का सबसे दुनिया का सबसे मजबूत सासक जो है, वो मगद का था और उसका नाम जो है चंदरगुप्त मौरे था. इल्जाम जो लगे, जो आरोप लगे, उस पर कुछ कहना है आपको? गलत लगा मेरे उपर, बिल्कुल गलत लगा, मेरे घर का कुर्की हुआ, एकदम गलत लगा मेरे उपर, मैं किस चीज को साक्ष मानूंगा, मैं किसको साक्ष मानूं, और इनी सभी साक्षों पे जो है, मैंने वीडियो बनाए, आरजेडी के एक नेता है, डॉक्टर अनिल सहनी, जो MLC भी रहे हैं, और विधायक भी रहे, उन्होंने 28 मार्च को फेस्बुक पे पोस्ट किया था, उसका स्क्रीन सोट, उसका डिटेल्स ह मेरे पास, उन्होंने क्यों पोस्ट किया था, फेस्बुक पे, मैंने तो यहीं कहा था था ना, कि अच्छा, मजदूरों के हक के आवाज उठाने के लिए पूरे भारत में कितने लोगों पर फायार हुआ है, साय तो किसी पर नहीं, मैंने उनके लिए मजदूरों के लिए इस पर बार या रहा था . क्योंकि यहां पे लोकल सरकार, वहां पे लोकल सरकार, यह लोकल सरकार अपने लोगों के लिए आवाज उठाती, वो लोकल सरकार अपने लोगों के लिए आवाज उठाती, और दोनों लोकल सरकार अटेक करता केंद्र सरकार पे, कि तुम क्या कर रहे हो, और केंद्र अगर त तो हम लोग मारके भगाएंगे एक आदमी ट्रेन में घूसता है और हिंदी हिंदी लोगों से पूछता है और मारता है वो वीडियो है सोसल मीडिया पे मारता है हिंदी हिंदी और मारना सुरू कर देता है वैसे लोगों के उपर है निसलगना चाहिए कि मनीज कर सेप के उपर निसे लगना चाहिए यह सारा सेक्साइब हाँ अब घंत दे और बीजेपी सासित परदेश में घुम घुम के मैंने बीजेपी के निताओं से सवाल किया है। मैंने वीडियो बनाए, वो भी वीडियो है, महराष्ट्रा में जाके वीडियो बनाए, वो भी वीडियो है, हर्याडा में खटर सरकार से मैंने सवाल किया है। लेकिन समस्या क्या है ये विपक्षी पार्टी को, कि आप कॉंग्रेस के तो बहुत सारे पेज़ पे मेरा वीडियो से अर किया गया और लिखा गया कि पत्रकार हो तो ऐसा, वेरिफाइट पेज़ पे से अर किया गया, जब मसौडी में मैंने पुलिस वालों को रंगे हाथ से जब बीजेपी और जदियू की सरकार थी विहार में, रंगे हाथ घूस लेते हुए पकड़ा वो विडियो बने, आर जडी ने अपने पेज़ पे से अर किया की पत्रकार हो तो ऐसा, जब आप विपक्ष में थे, और मैं बीजेपी और जदियू से सवाल पूछ रहा था, तो सबसे बढ़िया मनीज पत्रकार था, और जब आप सत्ता में आए और आपसे सिर्फ चार सवाल पूछा, कि आप एक मार्च को क्यों गए थे, और जब आप गए तो सिर्फ बर्डे का केक खाए हैं, कि वहाँ पे स्टालीन जी से पूछे भी है कि मजदूरों के साथ, द उन से वीडियो बनाते पूछते कि हम में सोसल मीडिया पे देखने को मिल रहा है कि बिहार के मजदूर परसान है, इस टालीन जी बोलते हैं, बात खतम होई पर खतम, दो गो, एक मुकमंत्री बोल देता, खतम हो जब लेकिन ये साजिस था, इस आग को बढ़ाना था, क्यों दिखिया क टूइٹर पे, एक मार्च को जो है बिहार के अखबारों में आया, दो मार्च को बिहार के अखबारों में आया, दो मार्च को बिहार विदान सबा में हंगामा हुआ, और तीन मार्च को मैं विडियो बनाय, तो सब को छोड़के मनिस्क Llashieуд ko 弄प को डालेंगे, ये लोग डरे हुए हैं और इन लोगों जो भी आना अभी डिजिटल जबाना है अभी उठ जबाना नहीं है कि तेल डाली है और जलाई है उसर जबाना खत्ब आपने आग की बात की आपके अंदर कितनी आग है क्या बस जो आग अभी मुझे निकलती हुई दिख रही है ये आग है या फिर कुछ ये आग को आप पॉजिटिव आस्पिक्स की तरफ ले जाए हैं और किस टाइप का मजदूरी करते हैं टोइलेट साब करते हैं तामिलाडू का एक नेता बोला ना हम अगर उहां पे होते ना तो उसके च्छाती पर चड़ के जो है उसका बाती तूर देते जो बोल दिया कि बिहारी जो है टोइलेट साब करता है हम तो तो तूर देते हैं स उसने पूरे बिहारियों को बोल दिया कि टोईलेट साब करते हैं। हम तो वहां रहते तो पूरे बिहारी का अपमान अगर कोई करते हैं। हमें देश से प्यार है, जैहिंद बोलने वाले लोग हैं हम लोग। भारत का कोई भी कोना हो, हम उतना ही प्यार करते हैं जितना बिहार से करते हैं, अगर कोई दूसरे राज का भी अपमान करेगा, तो भी हम लोग खड़े मिलेंगे, लेकिन कैसे बोल दिया कि टोइलेट साब करते हैं, क्यों नहीं बिहार का नेता लोग जो है, उसके उपर एन नेता बनने की तरफ हैं, नेता बनना चाहते हैं, नेता गिरी करना चाहते हैं, नेता बनना क्या गुना है क्या गलत चीज है क्या नेता बनना, क्या गलत लोग ही सिर्फ नेता बनेंगे, क्या राजा का बेटा ही सिर्फ राजा बनेगा, क्या नेता का बेटा ही सिर्फ नेत रहुँँगा और मैं किसी से नहीं ढरूँगा फिर मायक उठाऊंगा और ऐसा नहीं है कि BJP सासित परदेशों में जाकर मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा वहां पे अगर कुछ गलत होगा तो भी मैं वीडियो बनाऊंगा यह लोग को जो करना है कर ले मुझे बोला गया कि मनीश जी चूप को जाई है बिहार में आप रात का गराफ इतना बड़ा हुआ है कि दिन में गोली मार दे रहा है सब रात में गोली मार दे रहा है सब कुछू कर दे रहा है हम तो भीना सुरक्षा का घुम रहा है बिहार में हमको ना वाई चाहिए ना वाई प्लस चाहिए ना जेड चाहिए कुछ हूँ नहीं हम बिहारी हैं बिहार के लोग हमारा सुरक्चा करेंगे हम बिहार का सुरक्चा करेंगे हम तो घूम रहे हैं 2024 में एक नया नेता मिलने वाला है बिहार को? मैंने नहीं सोचाया, सर. मैंने इसके बारे में नहीं सोचाया, मैं जो कर रहा हूँ, वो मैं करता रहूंगा. और जहां भी बिहार तथा बिहारियों का कोई अपमान करेगा, साथ ही देश के किसी भी कोने का या देश का अपमान करेगा, वहाँ पर मनीश का सेफ खड़ा मीलेगा. अंदर कुछ आपने पहन रखा है, क्या टी-शेट बज़रे? यह उसने बोला था ना, माइक थोड़ा देखिएगा. उसने बोला था ना, वोनेता ने, कि बिहार के लोग ट्वैलेट साफ करते हैं. यह देखिए, हम लोग भय अपराद मुक्त बिहार बनाना चाहते हैं. और बिहार का पहचान जो है ना, वो ट्वैलेट साफ करने वाले लोग नहीं हैं. हम लोग जैहिंद बोलने वाले लोग हैं हम लोग देश से प्यार करने वाले लोग हैं सरहद पे अगर गोली खाने का नौबत आता है तो बिहारी अपना सीना लेके वैसे ही खड़ा होता है जैसे दूसरे राजी के लोग खड़े होते हैं जब देश को बचाने की बारी आती ह तो हम बिहारी वैसे ही खड़े होते हैं IAS, IPS, डॉक्टर, इंजिनियर, CA, कार्पेंटर, वर्कर, फार्मर, सब हमारा बिहार का पहचान है लेकिन अभी के समय में कुछ भरष्ट नेता दिम्मक की तरह बिहार की कुरसी पे फेबी कुई गिरा के फेबी कॉल नहीं अभी कॉल से भी मझबूत योड होता है फेबी कुई राके फेबी कुई से बरा बनवास हो गया इक सवाल आ रहा है तो आरोब की बात होगे आरोब पर गता कहना था इस नौ महीने के गैप में कई बार ऐसा हुआ कि आपके मां से आपके भाई से हमारा इंट्रेक्शन हुआ यूज एटीन बराबर उन तक अपनी पहुच बनाता रहा मुझे यह बताइए जहां तक मुझे पता है या फिर जहां तक मैं जानता हूं कि जेल में एक दिवार होती है जो जाली की तरह होती है और तकरीबन छे से आठ इंच की होती है इस पार और उस पार में बहुत बड़ा गैप होता है ना आप छूप आते हैं सिर्फ देख पाते हैं जब आपसे लोग मिलने जाते थे जब आप यहां आए क्या भावनाएं होती थी अंदर क्या लगता था है तामिल नाडू में मैं तीन महीना रोता रहा है अब रोते भी हैं मैं रोता रहा तामिल नाडू में तीन महीना साड़े चार सो किलोमेटर दूर डाइरेक्ट फ्लाइट नहीं डाइरेक्ट ट्रेन नहीं मेरा एकाउंट सीज़ कर दिया गया मेरे कंपनी का एकाउंट सीज़ कर दिया गया मेरी गलती थी तो मेरा एकाउंट सीज़ करना चाहिए जो मैं अपने कंपनी के स्टाप को सेलरी देता था, उनका एकाउंट सीज़ कर दिया गया, जब लोग मिलने आते थे, दूसरे दूसरे राज्जियों से लोग मिलने आते थे, तो रोने के अलावा कुछ नहीं, मंगल बार और विरस्पत बार को हम लोग मिलते थे, बाकी सब दिन जो है, मैं अकेले रहता था था, वहा पानी, जो पानी पूरी आप लोग खाते है न, पीते है न, वो पानी, दही का जो मठा होता है न, उसको चावल में डालके, ये सब खाके मैंने चार महीना विताया हो, अगर मेरे उपर एने से नहीं लगा होता, जिसको कोट ने खारिज कर दिया, तो मैं साय दो महीना के अं पाराया, मैंने विरोध किया, अंगरेज का मूर्ती था, मैंने विरोध किया, 440 बच्चों का भविस से बरबाद किया, मैंने विरोध किया, ट्रेन चाहिए था, मैंने विरोध किया, मैंने विरोध किया, मैंने विरोध किया, नेचर जाके देखिए, वैसे व्यक्ति को जो प्रवाइब निद्ट किया जाएगा ऐसे तो अनेकों लोग जो है निर्दोस जेल के सलाकों के पीछे जाते जाएंगे जाते जाएंगे आप तो रहके आए ना क्या अंदर क्या आपको लगा आपने इतने दिनों तक क्या देखा मैंने देखा कि आज भी आजाद भारत में सर आज भी जो सरकार है अगर कुछ लोग चाइना से फंडिंग करा के देश को बदनाम करेंगे तो सरकार तो उन लोगों को रोके गाएं लेकिन मेरे जाएसा पत्रकार आप लोग जाके यूट्यूब पे देखिए वीडियो मैं बता रहा हूं मौर भी में पूल गिरा था वह इसे वैसे लोग जो है जनता के खिलाप अत्याचार करते हैं उसी अत्याचार का सिकार मैं मनीश का स्यप हुआ हूँ मुझे इस बात का अफसोस कता ही नहीं है कि मैं जेल में गया एक मिना आपने कंस उन्हें कहकर खुद को कंहिया बताया है क्योंकि आप जेल से जर्म ले रहे हैं नहीं मैं कंहिया नहीं हूँ इस देश में जितने भी लोग धर्म के रास्ते पे चलने वाले लोग है उस सारे के सारे कंहिया है धर्म के रास्ते पे चलने वाले सारे के सारे कंस है सिर्फ मैं नहीं हूँ धर्म के रास्ते पे आप चलते हैं आप भी कंहिया है यहाँ पे जो समाज को लूटने का प्रयास करता है जो अपने राजी को बरबाद करने का प्रयास करता है वो सारे के सारे कंस है आपने एक सीद का उत्तर नहीं दिया आप उस गैप की बात मैं कर रहा था उस जेल में उस गैप के आर और पार एक तरफ आपकी माँ दिखती थी एक तरफ आप को निहार रही थी तो वो situation के बारे में ज़रा बताई आप बहुत ही कड़ा बोलते हैं और आपने कई बार मुझसे कहा भी कि मुझे तो मेरे साथ जो हुआ उसका कता ही मलाल नहीं कता ही दूख नहीं है मेरे मां के साथ जो अपमान हुआ उसका बदला मैं लोंगा आज भी YouTube मे गाली दे के एक ब्यक्ती ने विडियो बनाया नाम नहीं रखूंगा यहां पर गाली दे के विडियो बनाया क्यों नहीं ब्यार सरकार उसके उपर करवाई कर रहा है गंदी गंदी गाली दे के विडियो बनाया मनीश कस्यप गुनागार है ना सजादो मनीश कस्यप को मेरी मा को गंदी-गंदी गाली क्यों दिये मेरे पिता जी आर्मी में है उनकी पत्नी जो है देश में सुरक्षित राज में बिहार, राज में सुरक्षित महसुस नहीं कर रही है जरा सोचिए उनको गंदा-गंदा गाली दिया गया हमें विडियो है मेरे पास सब कुछ है सब कुछ गंदा गंदा इतना गंदा गाली दिया गया है कि आपका भी खुल जाएगा मेरे साथ जो हुआ सो हुआ मुझे फर्क नहीं पड़ता लेकिन मेरे मा के साथ जो अपमान हुआ है बरफ Beauty जो करना है मेरे डादा जी का बनाय उबाया हुआ घर का वा वह है किसी को थे उबकुत आप yote juda बहुट सारे सवाल पूछना चाहते हैं कुछ आगे जाए कि यूट्यवर भी बनना चाहेंगे उन्हें काफी हिम्मत आएगी और मनीश से जब बात चीत हो रही थी तो उन्होंने कहा था कि बहुत कड़ा बोलते हैं लेकिन तथ्य परक बोलने का जमाना है क्योंकि कब कौन सी कह सकते हैं चोट कहां से लग जाए कहां नहीं जा सकता कई लोग हैं अगर सवाल पूछना चाह सोचा है मैं बस मेरी मां के आशूओं का अपमान के बारे में सोचा है और मैं उस बदले की आग में जल रहा हूं मैं लूंगा बदला मैं मजदूरों के अपमान के बारे में सोच रहा हूं जो बिहार के मजदूरों के साथ दिन रात हर दिन अपमान होता है उसके बारे में स अगला सवाल करने वाले लोगों की सरकार यह, और आप लोग को को दोसण सबूत कर को से एकली सबूद法, और जैसा कि आपने कहा कि YouTube से मैंने अपनी जर्णी स््टार्ट की थी, तो YouTube पर मतलब अभी आपका जो भी है followers हैं आने वाले समय पे जो भी मतलब आगे होने वाला है trending में नहीं रहेगा सारे छोटे-छोटे platform पे जा रहा है shift हो रहा है like Instagram पे हो रहा है Twitter पे हो रहा है तो आगे आपका future plan क्या है मेरा future plan बस इतना ही है मैंने अपने बारे में जहां तक जाना है कि किसी भी हाल में हम जैसे लोगों को अपने राज्य के लिए और अपने देश के लिए समर्पित रहना है तन समर्पित, मन समर्पित और मेरा जीवन समर्पित चाहता हूँ देश की मिट्टी तुझे कुछ और दो, तुझे कुछ और दो, बस यहीं मेरा लक्स है, यूट्यूब रहे ना रहे, इंस्टाग्राम रहे ना रहे, फेस्बुक रहे ना रहे, हमारा देश रहना चाहिए, हमारा राज रहना चाहिए, और हमारे इमंदारी हमारे सीने में धढ़ातना चाहिए, बस यहीं सोच है मेरा मनी जी हमने आपके fan followings देखे हैं बहुत fan follower भी हैं आपके लेकिन कुछ आलोचक भी है जो आपकी पत्रकारता की शैली को लेकर सवाल उठाते हैं मैं पत्रकार हूँ ही नहीं मैं पत्रकार हूँ ही नहीं तो जहां पे पत्रकार जो है इस्तिती को दिखा रहा है उस पत्रकार को मार के भागा दिया जा रहा है वहां पे आप किस परकार का पत्रकार बनियेगा जिस भासा में वो लोग समझेंगे उसी भासा में समझाने के लिए हम लोगों को थोड़ा सा हाड बनना पड़ता है, थोड़ा सा उस परकार के सब्दों का चैन करना पड़ता है, बिहार से तो वीडियो वाइरल है, पत्रकारों को PMCH मार के भागाया गया, देखिए यूट्यूब पे वीडियो पड़ाया कि ने, वो तो सांती से जाके पूछ मुद्ध करेगा सांती साथ अगर जीन तरीके से तंग करेगा, उसी तरीके से सलूख करेंगे हम इस पूरे इंटर्व्यू के दौरान हमने आपका गुसा भी देखा और आप कह रहे हैं कि आप बदला लेंगे ये किस तरह का बदला होगा कैसे आगे बढ़ेंगे बिहार के तता बिहार के लोगों को इंसाफ दिला के, बदला ये होगा कि किसी मा के आखों से आशू आए बिहार में, उससे पहले कोई बेटा अपना हाथ लगा दे कि मा तुम रो मा तुमारे सारे कश्टों को मैं हर लूँगा, मैं उस परकार से बदला लूँगा, और मेरा यही टारगेट है बस उसके अलावा मेरा कुछ नहीं है एक पीछे से हाँ पुछ यहां सब पुछ बिहारियों का अक्सर बाहर के राजियों में अपमान किया जाता है इसके पीछे का कारण क्या है क्या बिहारी खुद या फिर हमारे बिहार के राजनेता देखे बिहार की जन सकते हैं यहां तक कि पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ एक ब्यक्ति ने पहाड तोड़ा है वो भी बिहार का IAS IPS डॉक्टर इंजिनियर सब बिहार के लेकिन कुछ साजिस करने वाले लोग नेतागीरी चमकारने वाले लोग अपने अपने राज में बिहारी के नाम पे र इलाज भी बिहार में कराएंगे अपने बच्चों को पढ़ाएंगे भी बिहार में और अपने बच्चों को नोकरी भी बिहार में दिलाएंगे जिस दिन ये सोच बिहारीयों के अंदर आ जाएगा मैं दावे के साथ करता हूं कि उसके बाद पांच साल के अंदर अंदर ब विहार पूरे भारत के टॉप थिरी राज्यों में से विक्सित राज्यों में से एक राज बन जाएगा. मनी जी, आप नौ मैंने जेल में रहें, इस दोरान आपने कुछ लिखा या कोई फ्यूचर प्लानिंग किया? मैंने एक डाइरी लिखा, मैंने एक डाइरी लिखा है, बस मैंने कहीं पढ़ रहा था, मैं कहीं पढ़ रहा था, कि one day your future will be better than your dream, if you work hard with your willing heart. एक दिन आपका भविस्य जो है न, आपने जो सपना देखा है न, उससे भी ज़्यादा खूबसूरत होगा, लेकिन अगर आप सच्चे मन से कड़ा परिश्रम करते हैं तो, और एक ना एक दिन मुझे पता है कि बिहारी ओने जो सपना देखा है न, उससे भी खूबसूरत अपना देखा है, नया देखार बनेगा, समरीद बियार बनेगा, मैं दावे के साथ खहता हूं, एक सवाल आपसे है कि हम सुन रहे हैं आपको, आपने बताया आपके मा के साथ, आपकी फैमिली के साथ सब की साथ गलत बिहेव किया गया, वह एक समय था, जब आपके साथ emotional breakdown लोगों से मिलते रहे कुछ लोगों ने अस्वासन दिया कुछ लोगों ने साथ दिया बहुत सारे लोगों ने साथ दिया उसमा ने मुझे टूटने नहीं दिया मेरा भाई जिससे मैं पहले एक महिना पे 15 दिन पे बात करता था वो अपना कंपनी में काम करता था बैंक में काम करता था उसकी साधी भी हो चुकी है मा के बाद सबसे ताकतवर अगर कोई उभरा तो वो मेरा भाई था मेरे पिता जी जो अपने पैंसन का पैसा निकाल के दिये है तब मेरा बेल हुआ है पैंसन का पैसा निकाल के दिये है पैंसन का पैसा तब मेरा बेल हुआ है और मेरे वो गरीब दोस्त जिनके पास था तो कुछ नहीं लेकिन ये एक दिल था उससे ज़्यादा मुझे कुछ नहीं चाहिए उन लोगों ने मुझे छोड़ा नहीं है अगर अगर सिंगल नेचर अगर ये है कि जमीनी विवाद में कभी कभी गए इंटेंसन नहीं रहता है लेकिन हो जाता है तो 20 साल की सजा होती है 14 साल में सजा पूरा होता है और बोड बैठा के जो है उन्हें छोड़ना रहता है वैसे वैसे लोग बेउर जेल में और बिहार के अनेकों जेल में सड़ रहा है लेकिन बोड बैठता है लोगों को छोड़ा जाता है आप देखें बिहार में एक नेता पर्कार में झो सड रहे हैं उनके लिए सरकार बोड नहीं बिठा रही है और उनको नहीं छोडफ रहे हैं इस Porak से तो दो अतियार होता है इस एपर पर्षांत के बारे में क्या सोचते हैं वह भी माजडूर । प्रोजगारी की बात करते हैं प्रोजगारी की बात करते हैं प्रोजगारी की बात करते हैं लेकिन ऐसे ही खाली हाथ खाली जोला नहीं लोटेंगे बहुत सारे सवाल होंगे उस जोले में ठीक है तुरन लोटेंगे चलिए एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है हम लोग बैठें कुछ बड़ी चर्चा करने के लिए हमारे साथ मनिश कर्षप मौझूद है तो एक बार फिर से तालियों से स्वागत करते हैं ब्रेक के बाद भी और मनिश कर्षप धड़ा-धड़ सवालों का जवाब दे रहे हैं इमोशन्स इनकी आँखों में मैं बैठके देख पा रहा हूँ क्योंकि हमारी इनकी दूरी कम है और जब यह भर-भर आते हैं तो इनकी आँख के दोनों कोर में पानी आता है तो आप समझ पाएंगे कि दिल से भरे हैं आग तो इन्होंने दिखाई है लेकिन उस आग को अब सार्थक तरीके से पॉजिटिव वे में ले जाना चाहते हैं इसलिए हाँ जोड़कर सभी यूट्यूबर से भी अपील कर रहे हैं जितने भी मीडिया परसन से उनसे भी अपील कर रहे हैं कि समभल कर बोलिए तथ्यों पर बोलिए और भावेश में आकर कुछ भी मत बोल दीजे अगला सवाल हम लोग ले ले लेते हैं अरुन जी मनीश जी हम लोग लगातार मीडिया में काम करते हैं तो कई दूसरे पोर्टल पर जाकर प्लेटफॉर्म पर जाकर पढ़ते रहते हैं एक पोर्टल पर मैंने तीन-चार दिन पहले पढ़ा कि आप में इनमे से किनमे बिहार का भवी से देखते हैं चार ओप्सन था लेकिन उसमें मनीश कस्यप का ओप्सन नहीं था लेकिन कॉमेंट में लोगों का जवाब था कि बिहार को मनीश कस्यप चाहिए तो उसके बारे में आप क्या लोगों कॉमेंट में कर रहे था वो चार ओप्सन नहीं था लेकिन जो लोग कॉमेंट कर रहे था उसमें था कि बिहार को मनीश कस्यप चाहिए लोगों ने नौन अफ दीज से लिक्ट किया है अब ज़रा सोचिए ये सौभागे की बात है अपना देश कितना खुबसूरत है कि अटल वियारी बाजपे जो राष्ट धर्म और पंच जन में पत्रकारिता करते थे उन्होंने अपने बायोगराफिय में लिखा कि सरकार के तरकस में इतना तीर होता है कि वो जब चाहे तब पत्रकारों का गलग घोंट सकता है ये अटल वियारी बाजपे जो तीन वर परदान मंतरी बने उन्होंने लिखा और उनके दर्द और पीडा को देश के लोग समझे और उन्हें परदान मंतरी की कूरसी पे बिठा दिया यानि पत्रकार जो है अपने देश में परदान मंतरी की कूरसी तक पहुच गया और अब नया जबाना है यूट्यूबर को लोग जो है इतना प्यार दे रहे हैं इतना चाह रहे हैं और जब हम लोग उनके दिल में घर बना लेंगे तो चार आपसन में नाम हो ना हो फरक नहीं पड़ता है कमेंट में तो अपना नाम जरूर रहेगा उनके दिल में अपना घर जरूर रहेगा अगल नेता जी लोग सुर्खियों में रहने के लिए जूट परोस देते हैं, बड़ा-बड़ा घोसना कर देते हैं, कोई दिकत नहीं, बड़ा-बड़ा सुर्खियों में रहने के लिए मुंबई के सडकों पे और बॉली बुड में और ना जाने कहां-कहां किस परकार से नाटक कर कोई दिकत नहीं हम सुर्खियों में रहने के लिए अगर लोगों के समस्याओं को सही ढंग से दिखा देते हैं तो कौन सा गुना कर देते हैं कौन सा गुना कर देते हैं और हमारे सुर्खियों में बने रहने से अगर बिहार का भला हो जाए बिहार के लोगों का भला हो जाए गरीबों का भला हो जाए मजदूरों का भला हो जाए हमारा तो सुरू से जिस दिन जल से निकला उसी दिन कहाता है कि मजदूरों का 25 लाग का इंसूरेंस करे बियार सरकार अगर दूसरे राज में अगर मजदूर के साथ कोई भी हाथसा होता है तो बियार सरकार 25 लाग सब्सक्राइब उसमें हिंदुस्तानी वाला अगर कॉलम हो तो जाके देख लिजे तो हिंदुस्तानी वाला तो कॉलम था नहीं इस गर्णा से क्या लगता है अंग्रेज ने गर्णा किया था पता है ना 1932 या 37 में अंग्रेजों ने गर्णा किया था भारत में गर्णा किया था वो कभी करी है थोड़ा उपर नीचे हो जाए तो माफी चाहता हूं पूरे भारत में जैन लोगों का परसेंटेज एक परसेंट से भी कम है लेकिन पूरे भारत के एजुकेशनल इंस्टिट्यूट पे पूरे भारत के बिजनस पे पूरे भारत को होस्पिटल पे 60% कब जा है उन्हों उसी को ताकत बना दिया इजराइल इजराइली लोग जो है सिर्फ और सिर्फ 93 लाख है उन्हों ने उसको ताकत बना तो जनगर्णा से कोई फायदा नहीं होने वाला जनगर्णा तो हो गया च्व महीना हो भी गया हिंदूस्तानी का कॉलम नहीं ता मनिशका से चूट भी अब विकास करें न बिहार का अब आये जब इन पे विकास करें बिहार का अब तो विकास नहीं हो रहा है अब पता है क्या हो रहा है कुरसी कुरसी खेला जा रहा है देख रहा है न बिहार में क्या हो रहा है क्या हो रहा है अभी जो है दिल्ली कभी पटना कभी दिल्ली, कभी बिहार में तुफान मचा हुआ है, कभी वो तुफान दिल्ली में आ रहा है, इन तुफान के बीच में कभी चर्चा हुआ, छे महीना बाद फिर से अगर आपने मौका दिया तो आप ही के चैनल में आके पूछूंगा कि बिहार में बाढ़ आया है, आज ब जाता हूं, बियार में जितने भी सरकारी हैले, कम से कम अगर आफ सक्षम हैं, तो एक एस्ट्रेचर खरीद के दे, ताकि ळोगों का जान बचेगा, एक एस्ट्रेचर खरीद के दे, मैं इस परकार की बात करता घृता हूँ, तो यह तो गुनाह नहीं है, और जाति ये जन्ग प्लवा जाती का हई विदान साबर इतना पर सेंटेज़ था तो इसी जाती के आदमी को देंगे दूसरे बाषि आती को नहीं दे लिए आनके बिहार को वियार को बचाने के लिए और ज्युक्त होते तो शाय तक भी हर जो आनना वो बन चुका होता है। पाटी खड़ी हो गई अटल वियरी बाच पे यह आये ना सुरवात किये थे जीरो से अडवानी जी जुड़े दू पे गए अब भविश्वानिया कर रहे हैं इसलिए बोल रहे हैं बिहार में क्या होने वाला है बिहार में बहार बना रहेगा वह अला तो बहार नहीं बना र रहा है और राम अंदर को ले करके भी कई लोग हैं जो कहना चाहते हैं कि यह पॉलिटिक्स हो रही है राम लला तो पहले से विराजमान है निया क्या देखता है और क्या यह इस बार भी वही कार्ड है बीजेपी का क्या देख रहे हैं आप किस तरीके से देखे हैं आप सब्काटर ने जांड़ मंदीर है कि एसरे जगह से लोग अएगे समान खर देंगे बहुत सारे लोगों का रोजी रोटी चलेगा अब जाके देखिए न साउथ में बड़े बड़े मंदीर हैं लोग दर्सन करने जाते हैं साही तिरूपती जो है, कैंसर अस्पताल चला रहा है, इन्वर्सिटी चला रहा है, वो क्या कर रहा है, वो भगवान के नाम पे कोई राजनीती नहीं कर रहा है, वो तो भगवान का मंदिर बना दिया, और भगवान के द्वारा जो है लोगों का विकास कर रहा है, स्रीडी मं अब राम मंदीर बनेगा तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि राम मंदीर भी 50 अस्पताल 24 इन्वर्शिटी तो जरूर खोलेगा और लोगों का विकास जरूर होगा पहला चीज़ दूसरा चीज़ उस राम मंदीर के वज़व से आयोध्यय का विकास होगा यूपी का विकास हो पर भरोसा है भाई हम आस्तिक लोग है ऐसी नहीं रजक्त को था सinkतला है पहलिए उन फुलरम को लाये हैं उन्हीं कि पार्सी सकते हैं प्रशूलर विम्सान और फट्वा21, वा थाहर करे था नहीं को फ्रकाता था था, पाता है मैं भारत का नागरिक हूँ, भोड़ देने का मुझे अधिकार है, अगर मैं जेल में नहीं गया, अगर साजिस करके मुझे फिर से जेल में नहीं डाला गया, क्या पता मैं आज से निकलू पिछली बार जो है, मैं न्यू चैनल पे इंटर्व्यू दिया था, बियार गया, वहाँ पे जो है, सरेंडर करना पड़ा, मुझे जाके थाने में सरेंडर किया, मैं खुद सरेंडर किया, अब बहुत सारे चैनलों पे चला कि मनिस का सिफ हुए अगर मैं जेल में नहीं गया, तो मैं सही ब्यक्ति को जरूर भोड़तूँगा, दिल में कौन सी कसक है, कौन सी आवाज आरही है, दिल में बस एक ही कसक है, कि आईये देश का हरे कोना जो है, वो विकास के रास्ते पे आ चुका है, और विक्सित हो रहा है, आज भी बिहार बारत का किसी भी राज से 40 साल पीछे और बिहार की राजधानी पटना किसी भी राजधानी से 40 साल पीछे और कोई सवाल अगर है तो पटनी से 50 देर पहले कर प critical के बिहार में अस सर्कार गिरें और कव गिरेंगे और सर्कार कब गिरेगी कैसे की सर्कार गिरने के दो चारीर नास्ति है याaris तो BRIAN के सब्सक्राइब करेंगी मनिश कष्चित कौन सा रास्टा वहा पूल गिरा ना, गिरा की नहीं, मैं बोलके गया था कि इसको साइस रंग से बनाओ नहीं तो गिर जाएगा, हम बोले थे ना कि जेल से निकलेंगे, 180 दिन के अंदर जो है सरकार गिरेगा, हमको पता भी नहीं, हम सोय हैं, यूट्यूब पे विडियो देख रहा है कि इस बिया पर्टी से मैच करती है, दो चार दस हजार लोगों को छोड़ दिया जाए, तो सभी लोग देश से प्यार करने वाले लोग है, और वैसे हम लोग आदमी है, जो देश के लिए मर मिटने के लिए तयार है, तो हम लोग राष्टवादी लोग हैं, एक बात और चल रही थी, आप बाउंसर वाले यू तो बाउंसर को रखना पड़ेगा किसके लिए, जो लोग साजिस करते हैं हम लोगों के खिलाप, उनके खिलाप अपने आपको बचाने के लिए रखना पड़ेगा, ये चीज़ है, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि बिहार और देश में मनिस कस्यप को घूमने के लिए कभ माने जू है मुझे सेर पाइदा किया, जिस दिन आप सभी को सब को हम सभी को पता चल जाएगा ना कि हम सेर है तो हमें किसी से डर नहीं लगेगा और मुझे किसी से डर नहीं लगता है, तो मुझे बाउंसर की जोतनी पड़ेगा एक सवाल है भईश्वानी की बात अचानक से यादा आगे आपकी माने कहा एक भईश्वानी के जल्दी शादी करेंगे आपकी कुछ सोचा आपने अब बता यह 18 को केस हुआ है मेरा ससूर कौन बनना चाहेगा क्यों कोई नहीं चाहेगा अरे मेरे उपर 18 केस है साधी होगा उ वहां से 450 किलो मेटर दूर मदुराई में हुआ वहां से 300 किलो मेटर दूर कीष्नागिरी में हुआ वहां से 300 Street Ride शुम्हश्य भूर तिरम वहांसे प्र princip with on Google to search 目前 मिए च्छोटा भाई है, माहा को देख लेगा और मैं बिहार और देश के लिए समर्पित हूं मेरी मम्मी को बीपी का बीमारी है मेरी ममी को सच में बीपी का बीमारी है अगर मैं कुछ भी यह बोलूंगा तो फिर फिर वो वो गोली खाने लगते हैं ने अपकी मां से बहुत सारी बातें की और बीपी को कम करने के हमने भरसक कोशिश की हमें लोगों ने उन्हें बहुत ही समहला भी और शायद आपने वीड कुछ नहीं होता है उसके घर का कुरकी नहीं होता है अपने भारत इतना खुबसूरत देश भारत है इतना खुबसूरत सविधान जो है बाबा साब अमेटकर ने लिखा है गरीब हो के लिए जिनके पास पैसा नहीं अच्छा यह बताई मेरे पास 100 कोड़ों रुपिया होत अगर ऐसा होने लगे तो साय जो है आज का आज विहार में राम राज आ जाएगा लेकिन बिहार में अभी तो राम राज नहीं कितना मुश्किल होगा फिर से अपने पूरे सेटप के साथ साड़कों पर आकर उसी तरह की रिपोर्टिंग करना है। तो मुझे लगा कि मनीश कस्यव को फिर से एक नया सुरुवात करना पड़ेगा। लेकिन जब मैं जेल गेट के बाहर आया ना जब मैं जेल गेट पे निकला ना मैंने अपने जिंदगी में जेल गेट पे भारत के किसी भी कोने में इतना भीड नहीं देखा है। और जेल गया था उस लकीर को यहां के लोगों ने और बड़ा कर दिया है। और मुझे जीरो बनाने का प्रयास सरकार ने किया। लोगों ने इतना प्यार दिया कि मैं हीरो बन गया। और मुझे इस बात का गर्व है। और वहाँ पे अगर आप बेऊर जेल पे रहते न तो वहाँ पे पता चलता कोड़ोरपती घर का कोई नहीं था। कोई बिधायक का बेटा वहाँ पे नहीं था खड़ा मेरे इंतिजार में कोई नहीं था। कोई अमीर कोड़ोरपती नहीं था। रिक्सा वाले ठेला वाले जो भी सुनते थे मनिस कस्यप्त निकले गा। एक दिन पहले भी उतना ही भीड था। और अगर टाइम फिक्स रहता बता दिया होता सरकार की 12 बजे एक बजे या आज छोड़ देंगे तो उस भीड से दसगुना जादा भीड होता। उन लोगों ने इतना प्यार दिया सधारन परिवाएं महिला हैं। उस धक्का में आके राखी बांधी महिला हैं। अच्छे अच्छे लोग नवादा एक जगा है जहां पर जेल जाने से कुछ दिन पहले जो है छे यह हो गया था जहर खा के लोग मर गये थे मैं वहाँ पर जाके वीडियो बना रहा था। तो कुछ साजिस करने वाले लोग जो है मेरे खिलाप बत्तमी जी किये गाली गलोच किये वीडियो बनाया वो वीडियो वाइरल हुआ। नवादा में जेल जाने के पहले की कहानी बता रहा हूँ जिस नवादा में कुछ लोगों ने मुझे गाली दिया। उसी नवादा में जेल से निकलने के बाद मैं गया तो सड़क पे रोक के वहाँ की ओरते जो है मुझे तिलक लगाई और मेरा आरती की। तो मनिश का से अब तो छोटा लकीर खीच के गया था और जेल से बाहर आया तो देखा यह लकीर तो अपने आप बड़ा हो गया है। मनिश कशप के लिए एक बार जोड़ार तालियां क्योंकि मनिश कशप ने अपने दिल की बात रखे और आज तक मनिश कशप ने किसी भी टीवी चैनल को इतनी देर का कोई इंटर्विव नहीं दिया अपनी मन की बात नहीं बताई न्यूज 18 पर आप आए इसके लिए आपका एक बार फिर से हम शुक्रिया कहना चाहेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद के आपने वक्ते आपको धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने छोटे से गाउं के एक छोटा सा यूट्यूबर को ये मौका दिया और इतना बड़ा प्लेटफॉर्म दिया अपनी बातों को रख बीच से कोई चंद्रगुप तो मौरे पाइदा होगा आप लोग मौका देंगे तो हम लोगों के बीच से कोई अटल विहारी बाचपी पाइदा होगा आप लोग मौका देंगे तो हम लोगों के बीच से कोई नरेंदर मोधी पाइदा होगा तो आप लोग जो है वैसे लो कर रहे थे बाचीती कर रहे थे हैं ना ठीक है तो कड़ा इंटरिव्यू नहीं हुआ हला कि मनीश के बाद बहुत कुछ कड़ा करने वाले हैं मुझे ऐसा लग रहा क्योंकि आग लगी हुई है लेकि सार्थक प्रियास करेंगे बहुत-बहुत शुक्रिया आप सभी का आने के ये भी मरी शाष आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया जाहिन